आज हम कॉफ़ी के बारे में बात करने वाले हैं। कॉफ़ी आपके सेहत के लिए कैसे अच्छी है उसके बारे में हम जानने वाले हैं आज, ठीक है। तो आप सभी लोगों का स्वागत है Samir Deshkar Atomy एकेडमी नागपुर में। मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar, मैं नागपुर सिटी से बिलोंग करता हूं और चलते वीडियो के आगे में बढ़ते हुए, लेकिन उसके पहले एक चीज़ क्लियर कर दूं, आपको दिख रहा होगा मेरा एक गाल सूजा हुआ है और आपको ऐसा लग रहा होगा मैं कुछ भर के बात कर रहा हूं, तो ऐसा कुछ नहीं है। मेरी एक्चुअली एक दाढ़ बहुत दिन से ख़राब थी, उसके अंदर में अभी पस फॉर्मेशन हो गया जहाँ तक, तो उसके कारण मुझे अभी डॉक्टर के पास जाके उसकी आ, निकालना है उसको, है ना, निकालना नहीं है उसका क्लीनिंग करवाना है, तो क्लीनिंग करने से वो ठीक हो जाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं आगे बढ़ते वीडियो की तरफ में। तो कॉफ़ी आपके लिए ख़राब नहीं है जब तक आप कॉफ़ी कम मात्रा में पीते हैं। बहुत ज़्यादा में पीने से तकलीफ हो सकती है, लेकिन एक कम मात्रा है कॉफ़ी की, अगर वो आप पीते तो आपके लिए कॉफ़ी ख़राब नहीं है। कॉफ़ी कई, कॉफ़ी के कई स्वास्थ्य लाभ हो सकते हैं। पहला, बूस्टिंग एनर्जी, ऊर्जा बढ़ाना। आपको ऐसा लग रहा है दिन भर काम करके या दोपहर में भी आपको लग रहा है कि आपकी एनर्जी एग्जॉस्ट हो गई है, तो आपको उस टाइम में कॉफ़ी पी लेना चाहिए, तो आपको आपके शरीर के अंदर में वापस एनर्जी आई ऐसा लगेगा। तो reducing risk of heart diseases and type of two diabetes, two diabetes, diabetes two करके एक होता है उसकी, और हार्ट डिजीज का रिस्क कम करती है कॉफ़ी। हालांकि यदि आप बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं या अधिक चीनी मिलाते हैं कॉफ़ी में तो आपके लिए कॉफ़ी घातक हो सकती है। अगर आप बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं और कॉफ़ी के अंदर में अधिक मात्रा में चीनी मिलाते हैं तो कॉफ़ी आपके लिए घातक हो सकती है। ऐसा अनुमान है <coughs> कि 49% अमेरिका के वयस्क लोग रोज कॉफ़ी पीते हैं, लेकिन ये आपके सेहत के लिए अच्छी है। 49% अमेरिका के वयस्क लोग रोज कॉफ़ी पीते हैं और कॉफ़ी आपके सेहत के लिए अच्छी है या बुरी ये जानना भी जरूरी है। कॉफ़ी आपके सेहत के लिए अच्छी है या बुरी है जानना भी जरूरी है। आप कितनी कॉफ़ी पीते हैं इसके आधार पर कुछ फायदे और नुकसान हैं। आप रोज कितने कप कॉफ़ी पीते हैं उसके आधार पर कुछ फायदे और नुकसान हैं। Coffee boost energy and help you focus. Coffee आपकी एनर्जी बूस्ट अप करती है और आपको किसी भी चीज पे फोकस करने के लिए मदद करती है। कॉफी एकाग्रता और सतर्क सतर्कता को बढ़ावा देती है। ऐसा इसलिए क्योंकि कॉफी में कैफीन होता है। पहला फायदा होता है आपको, coffee boost energy and helps you you focus, क्योंकि कॉफी एकाग्रता बढ़ाती है, सतर्कता बढ़ाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि कॉफी में कैफीन होता है। कॉफी में एट औंस यानी एक कप में 133 mg caffeine होता है। एक एट औंस एक कप में 133 mg caffeine होता है। और उसी में टी में अगर हम सेम मात्रा में टी ले, चाय पीते हैं रोज, तो तिरपन mg caffeine T में भी होता है। तो ऐसा नहीं है कि चाय में कैफीन नहीं है और सिर्फ कॉफ़ी में कैफीन है, तो दोनों में कैफीन होता है। चाय में कम होता है और कॉफ़ी में कैफीन ज़्यादा होता है। कॉफ़ी में हेल्प रिलीव माइग्रेन हेडेक।
Coffee में रिलीव माइग्रेन हेडेक। अगर आपको माइग्रेन में सरदर्द की शुरुआत में शुरुआत में सिर से रक्त वाहिकाओं का विस्तार होता है, किसी को अगर माइग्रेन की तकलीफ है तो सिर दर्द की शुरुआत होती है, उसमें जो रक्त वाहिका है, जो हमारी वेन्स है, ब्लड जो ब्लड फ्लो करने वाली, उनका विस्तार होता है और रक्त प्रवाह में वृद्धि होती है <clears throat> और हमारा ब्लड फ्लो बढ़ जाता है मात्रा से ज्यादा का। कॉफी में मौजूद कैफीन रक्त वाहिकाओं के संकुचन का कारण बनता है। जब हम कॉफी पीते हैं तो जो ब्लड फ्लो हो रहा है हमारे शरीर में उसको संकुचन करता है और रक्त प्रवाह को प्रतिबंधित करता है और दर्द को कम करने में मदद कर सकता है। इसीलिए आपको अगर माइग्रेन का प्रॉब्लम है, हेडेक का प्रॉब्लम है, तब भी आप कॉफ़ी ले सकते हैं। यही कारण है कि कैफीन सिरदर्द में कई दवाओं में पाया जाता है, जैसे कि एक्सेड्रिन माइग्रेन, एक्सेड्रिन माइग्रेन करके एक दवा है और बीसी पाउडर। ये दोनों दवाएं आपको बिना डॉक्टर के केमिस्ट से मिल जाएंगी। और तीसरी है फियोरीसेट, ये डॉक्टर रिकमेंडेशन के ऊपर ही आपको मिलती है। <coughs> थर्ड है कॉफी में improve long term health. Coffee आपको लॉन्ग टर्म में भी हेल्थ के बेनिफिट देता है। 2006 में एक मधुमेह के अध्ययन में कुछ तथ्य बताए गए। एक मधुमध्य मधुमेह के लिए एक अध्ययन हुआ डायबिटिक के लिए 2006 में, उसमें कुछ तथ्य बताए गए। मधुमेह क्या है? रक्त में शर्करा को कम करना। मधुमेह मधुमेह किसी को हो गया, रक्त, रक्त में शर्करा बढ़ गई है, तो मधुमेह में रक्त, रक्त में शर्करा कम करना, ये काम होने से मधुमेह में थोड़ा सा रिलीफ होता है। तो स्टडी में पाया गया कि छोटी और मध्यम आयु के वर्ग की महिलाएं में टाइप टू का, टाइप टू डायबिटीज का जोखिम होता है। मध्यम और कम आयु वाली महिलाओं में टाइप टू डायबिटीज का जोखिम होता है। टाइप टू डायबिटीज इंसुलिन के प्रतिरोध के कारण तैयार होता है। हमारे शरीर में भी एक इंसुलिन होता है, उसके प्रतिरोध के कारण टाइप टू डायबिटीज तैयार होता है, जो समय के साथ विकसित होता है, धीरे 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 बढ़ते रहता है और कुछ लोगों में इसकी संभावनाएं अधिक होती है। बहुत सारे लोग हैं, यानी कुछ लोग बोले उनकी संभावनाएं बहुत अधिक अधिक होती है डायबिटिक टू होने की। कॉफ़ी पीने से आपके शरीर के इंसुलिन लेवल को स्टडी कर रखता है, यानी स्थिर रखता है। अगर आप रोज कॉफ़ी पीते हैं तो जो इंसुलिन लेवल है हमारे शरीर का वो स्थिर रहता है, जिसके कारण टाइप, टाइप टू डायबिटिक होने का खतरा कम हो जाता है। कॉफ़ी में विटामिन्स और मिनरल्स भी पाए जाते हैं। अगर हम कॉफ़ी पीते हैं तो कॉफ़ी में कुछ मिनरल्स होते हैं, कुछ विटामिन्स होते हैं। उसका पहला विटामिन मिनरल और विटामिन की बात करें तो नाइसिन या नियासिन जिसको कहें, एक one cup of coffee has about 0.5 mg of niacin. एक कप कॉफी के अंदर में 0.5 mg niacin होता है। इसको पावरफुल विटामिन बी, अगर हमारी भाषा में कहें तो ये विटामिन बी होता है, that provides benefits for skin and digestive health.
कॉफ़ी के अंदर में विटामिन्स और मिनरल्स भी होते हैं। पहला पहले की बात करें तो एक नियासिन नाम का होता है, 0.5 mg पाया जाता है एक कप कॉफ़ी के अंदर में। इसको विटामिन बी कहा जाता है। ये हमारे स्किन के और डाइजेस्टिव हेल्थ को बेनिफिट पहुंचाता है। उसके बाद मिलता है पोटेशियम। पोटेशियम 16 mg होता है। एक कप कॉफ़ी आप जब पीते हैं तो 16 mg potassium जाता है, which help regulate your heart beat and support muscles and nerve function. आपके दिमाग के फंक्शन को, मसल्स को और हार्ट बीट को ये प्रॉपर रखता है, रेगुलेट करता है। ये होता है पोटेशियम, वो भी कॉफ़ी में मिलता है। उसके बाद मिलता है मैग्नीशियम। आप जब रोज कॉफ़ी पियोगे तो आपको एक कप के अंदर मैग्नीशियम भी मिलेगा, पोटेशियम भी मिलेगा और नियासिन भी मिलता है। मैग्नीशियम होता है, एक cup coffee has about seven M G, seven milligram of magnesium मिलता है as important regular enzyme that helps maintain strong bones and healthy heart. Enzyme यानी एक एक प्रकार के मानवीय शरीर में जितने भी जीते जागते शरीर है, जीते जागते लोग बोले, प्राणी बोले, उनमें एंजाइम्स होता है, एक द्रव होता है, वो हेल्प करता है स्ट्रांग और बोन्स को स्ट्रांग करने के लिए और हार्ट हेल्दी रखने के लिए। तो ये मैग्नीशियम भी होता है। तो मैग्नीशियम मिलता है आपको सेवन एम जी, पोटेशियम मिलता है आपको सोलह एम जी और नाइसिन या नियासिन जिसको हम कहें zero point five M G one cup of coffee के अंदर मिलता है। कुछ कॉफ़ी पेय में अनहेल्दी तत्व भी होते हैं। कुछ कॉफ़ी हम पीते हैं मार्केट के अंदर में, ब्रांडेड कॉफ़ी जिसको हम बोले, उसके अंदर अनहेल्दी तत्व भी होते हैं। यह मायने रखता है कि आप अपनी कॉफ़ी कैसे पीते हैं। यह डिपेंड करता है, अगर कॉफ़ी के बेनिफिट्स आपको लेना है तो आप अपनी कॉफ़ी कैसे पीते हैं। कॉफ़ी बहुत फायदेमंद है जब तक हम बहुत ज़्यादा चीनी का उपयोग नहीं कर रहे। अगर हम हमारे कॉफ़ी में चीनी का उपयोग बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे तो कॉफ़ी फायदेमंद है। ये जरूरी नहीं कि कॉफ़ी के फायदे के लिए सिर्फ ब्लैक कॉफ़ी पीना जरूरी है। ये जरूरी नहीं कि कॉफ़ी के फायदे के लिए सिर्फ ब्लैक कॉफ़ी पीना जरूरी है, दूसरी कॉफ़ी भी पी जा सकती है, लेकिन चीनी का उपयोग उसमें मर्यादित होना चाहिए या चीनी के जगह चीनी का अल्टरनेटिव यूज होना चाहिए, तो हमको फायदे मिलेंगे, कुछ भी हार्मफुल अनहेल्दी हमारे शरीर के लिए नहीं होगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखना जरूरी है, हम कॉफ़ी का स्वाद कैसे लेते हैं। अगर हमको हमारे शरीर को नुकसान से बचाना है तो सबसे पहले तो ब्लैक कॉफ़ी पियो, अगर या कम चीनी वाली कॉफ़ी पियो, और चीनी के बजाय में चीनी का जो अल्टरनेटिव आता है उसका यूज करना चाहिए, ताकि कॉफ़ी से हमको बैड बेनिफिट्स नहीं मिले, हेल्दी बेनिफिट्स मिले। अब बात करते हैं स्टारबक्स। स्टारबक्स का नाम आपने सुना होगा। स्टारबक्स में तरल चीनी मिलाई जाती है। स्टारबक्स की जो कॉफ़ी आती है उसमें एक लिक्विड चीनी मिलाई जाती है। एक व्हाइट चॉकलेट mocha पेय भी आता है उनका, बड़े आकार के पेय में उनका जो बड़ा ग्लास आता है उसमें साढ़े फोर थर्टी कैलोरीज होती है विथ 53 ग्राम शुगर। एक जो बड़ा ग्लास आता है उसमें तिरपन ग्राम शुगर और अठारह ग्राम फैट होता है, अठारह ग्राम फैट होता है, फैट।
कॉफ़ी हर किसी के शरीर को अलग तरह से प्रभावित करती है। डिपेंड होता है आदमी टू आदमी, हर एक का शरीर अलग अलग तरह से रिएक्ट करता है। यदि आप में सहनशीलता कम है, यानी आपका डाइजेशन सही नहीं है, तो आप ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं तो तकलीफें आपको हो सकती है। आपको शरीर में कोई तकलीफ है, आपका सहन शक्ति कम है, इम्यूनिटी, इम्यून सिस्टम कमजोर है, तो कॉफ़ी पीने से भी आपको तकलीफें हो सकती है। उसमें होती है हेडेक, रैपिड हार्ट बीट, आपकी हार्ट बीट ज़्यादा बढ़ना चालू हो जाती है, नर्वसनेस आप में आ जाता है, इंसोमिया यानी अनिद्रा, इंसोमिया भी होता है, अनिद्रा भी हो जाती है, और अपसेट स्टमक यानी पेट की खराबी हो जाती है, और इरिटेबिलिटी यानी चिड़चिड़ापन, आप इरिटेट महसूस करते हो तो चिड़चिड़ापन, ये कॉफ़ी के साइड इफेक्ट्स है, कुछ लोगों में ये भी पाए जाते हैं। How much coffee you should drink, आपको कितनी कॉफ़ी पीना चाहिए? नो मोर देन 4 कप और इक्विवेलेंट 400 mg, जिसके अंदर में four M, four hundred M G coffee caffeine होगा, उतनी कॉफ़ी पीनी चाहिए आपको, 400 M G per day caffeine वाली कॉफ़ी या 4 कप, ठीक है। 12 to 18 years old only 1 cup coffee a day. जो 12 साल से लेके 18 साल के बच्चे हैं उन्होंने सिर्फ 1 कप कॉफ़ी पीना चाहिए पर डे। और जो भी वुमन प्रेग्नेंट वुमेन है उन्होंने लेस देन 2 कप कॉफ़ी पीना चाहिए। फिर से एक बार बता देता हूं, हमको दिन भर में सिर्फ 4 कप कॉफ़ी पीना चाहिए या 400 mg, 400 mg अगर हमारे शरीर में कैफीन जाता है, उसके अंदर कॉफ़ी के अंदर जो कैफीन होता है वो अगर 400 mg जा रहा है तो इट्स, इट्स ओके, वहां तक हमको कॉफ़ी पी सकते हैं। बारह, बारह से 18 साल के बच्चे सिर्फ 1 कप कॉफ़ी पिए पर डे और प्रेग्नेंट वुमेन ने पर डे 2 कप से नीचे में कॉफ़ी पीना चाहिए। अब रोबेस्टा और Arabica दो कॉफ़ीज आती है और हमारे कंपनी में Arabica Coffee है। तो क्या होता है रोबेस्टा एंड वर्सेस Arabica कैफीन, कितना कैफीन कंटेंट करता है रोबेस्टा में? तो रोबेस्टा बीन करता है 2.2 से 2.7 और Arabica करता है 1.2 से 1.5। तो Arabica जो कॉफ़ी है वो मोर देन 50% लेस रोबेस्टा से कैफीन कंटेंट करता है, इसलिए Arabica Coffee अच्छी होती है क्योंकि इसमें आपको अगर आप robasta coffee 4 कप पीते हो तो आपका 400 mg के आसपास हो जाएगा। और Arabica का, Arabica Coffee आप अगर 8 कप भी पियोगे तो, तो लगभग 400 mg caffeine आपके शरीर में जाएगा। लेकिन तो भी मैं ये सलाह दूंगा कि आपको 4 कप के ऊपर कॉफ़ी पीना नहीं चाहिए। 12 interesting facts about Robusta and Arabica coffee, ये भी जानना आपके लिए जरूरी है कि 12 तथ्य क्या है, क्यों Arabica Coffee ही पीना चाहिए, robasta coffee नहीं पीना चाहिए, इसके पीछे भी 12 तथ्य है, ये भी मैं आपको बता रहा हूं। Robusta needs to be cross, cross pollinated Robusta needs to be cross pollinated, मतलब किसी और के प्लांट के पोलन से पॉलिनेटर कर, पॉली, पॉलिनेटेड करना होता है। रोबेस्टा का जो झाड़ होता है, जो पौधा होता है कॉफी का, उसके अंदर में क्रॉस पॉलिनेटेड यानी रोबेस्टा को फूल आने के लिए, जैसा गर्भ, गर्भ धारण करता है, एक फूल गर्भ धारण करेगा तो ही फूल आएँगे ना। जो पौधा, पौधा पेड़ गर्भ धारण करेगा तो पेड़ में कैसे गर्भ धारण होता है, फूल के परागकण एक में में आते, दूसरे फूल के परागकण उस फूल में आएँगे तो गर्भधारण होगा और तो फूल गिरेंगे, तो प्लांट्स में बीज आते। तो रोबेस्टा का जो फूल होता है उसमें किसी और के परागकण लाके डालने पड़ते हैं तो रोबेस्टा के झाड़ में फूल, फूल आते हैं, ठीक है। <coughs> और अरेबिका के अंदर में सेम, सेम पोलिनेटिंग होता है, उनके अंदर में खुद में परागकण आते, खुद के परागकण होते, उसी से वो गर्भित होते और खुद आ, क्या बोलना चाहिए, फूल पैदा करते हैं। Robusta produce fruits in around two years. Robusta जो फ्रूट्स पैदा करता है वो दो साल में करता है और अरेबिका टेक्स चार साल। अरेबिका के जो प्लांट है, पौधा है, उसमें चार साल में फूल, फूल आता है, फल आता है और अरेबिका में दो साल में फल आता है, ठीक है। अब डिफरेंस देखिए, इसलिए बोल रहा हूं अरेबिका सबसे अच्छी कॉफी है। Robusta has twice as much और more caffeine as per as Arabica. Arabica मैंने आपको अभी कैफीन बताया था, तो रोबेस्टा में डबल कैफीन होता है, Arabica Coffee बीन्स के अंदर जितना कैफीन होता है उससे डबल कैफीन अरेबिका में, सॉरी रोबेस्टा में होता है। Robusta taste more bitter that than Arabica. Robusta का जो टेस्ट है ज्यादा बीटर होता है अरेबिका से, थोड़ा सा ज्यादा कड़वा होता है Arabica Coffee बीन्स से। This bitter, this bitter due to highest part of the caffeine, highest part of the caffeine के कारण ये इसका बीटर टेस्ट होता है। And also high chlorogenic acid, और इसके अंदर में सीजीए भी हाई मात्रा में होता है अरेबिका में। Robusta contain seven to ten percent CGA, हाँ, नहीं, chlorogenic acid, higher chlorogenic acid जो होता है robusta contain seven to eight percent contain करता है और अरेबिका साढ़े पांच से आठ परसेंट कंटेन करता है, ठीक है। Robusta plant is more resilient, resilient it means लचीला। Robusta plant is more resilient, यह उच्च तापमान का सामना और धूप में बेह-, धूप में बेहतर, बेहतर लड़ सकता है, it mean वहां जिंदा रह सकता है, तापमान का भी सामना ये कर सकता है। ये उच्च कैफीन और सीजीए के कारण होता है। ये इसलिए होता है कि उसके अंदर में कैफीन की मात्रा बहुत ज्यादा होती है और सीजीए जिसको हम क्लोरोजेनिक एसिड बोलते हैं वो ज्यादा होने के कारण रोबेस्टा प्लांट तापमान के हिसाब से अपने को एडजस्ट कर लेता है। और अरेबिका के तुलना में रोबेस्टा में अधिक रोग प्रतिका-, प्रतिरोधी गुण होते। रोबेस्टा जो कॉफी है उसमें Arabica Coffee से ज्यादा प्रतिरोधी गुण, रोग प्रतिरोधी गुण होते। ये एक ही पॉइंट जो है वो, अच्छा है रोबेस्टा में, लेकिन बाकी सभी पॉइंट रोबेस्टा के निगेटिव्स होते हैं। तो Robusta plant produce more coffee per hectare than Arabica. एक हेक्टर के अंदर में सबसे ज्यादा कॉफी <clears throat> पैदावार होती है रोबेस्टा की और अरेबिका के तुलना में, इसीलिए अरेबिका महँगी होती है। रोबेस्टा इज मोर रेसिडेंट लचीला, Robusta is, Robusta is more resilient, mature faster and produce more than Arabica. Robusta बहुत ज़्यादा लचीली होती है, नेचर फास्टर प्रोड्यूस होती है, ठीक है, and produce more than Arabica, Arabica से ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, इसी कारण इसका प्राइस कम होता है। ज़्यादा प्रोडक्शन होने के कारण रोबेस्टा का प्राइस कम होता है एज कंपेयर टू अरेबिका, इसलिए कुछ ब्रांड रोबेस्टा को फिलर में अरेबिका बीन्स के बीच मिलाते हैं। इसीलिए बहुत सारे ब्रांड जो बोल दावा करते हैं कि मैं 100% Arabica Coffee यूज कर रहा हूं, वो लोग अरेबिका कॉफ़ी तो यूज नहीं करते, वो लोग सिर्फ दिखाने के लिए बाहर से जो फिलर होता है, फिलर में Arabica Coffee बाहर से डालते हैं और बीच के बीच में उसमें रोबेस्टा मिक्स करते हैं ताकि लोगों को बेवकूफ बना जाए और उनको सस्ता गिरता है। Robusta beans are usually smaller, thicker and rounder than Arabica beans. Arabica coffee के जो बीन्स होते हैं उससे Robusta beans are usually smaller होता है, थिकर होता है और राउंडर होता है। Robusta was younger discover around 100 years after Arabica. Arabica सबसे पहले कॉफी बीन्स आया था, उसके 100 साल बाद robasta coffee bean आया, इसीलिए रोबेस्टा को यंगर coffee bean कहा जाता है। The leaves of the Robusta coffee plant are larger than Arabica plant. Robusta का जो प्लांट का साइज होता है, प्लांट का जो कॉफी प्लांट होता है वो लार्जर होता है, बड़े होते हैं than Arabica plant. Robusta is grown mainly in the eastern hemisphere. इस रोबेस्टा जो बढ़ता है वो ईस्टर्न हेमिस्फीयर यानी बहुत सारी 19 से बीस पच्चीस, उन्नीस से लगभग 23-24 कंट्रीज आती है, इसमें इंडिया और पाकिस्तान का भी नाम है, बांग्लादेश का भी जहां तक नाम आता है। तो इन सब कंट्रीज के अंदर में रोबेस्टा होता है। और हमारी जो कॉफ़ी है अरेबिका, ये सिर्फ सिर्फ पूर्व गोलार्ध यानी हेमिस्फीयर यानी पूर्व गोलार्ध, और Arabica is mainly grown in South America. South America के जो भी 10-15 कंट्रीज आती है उसमें ब्राजील मेन है, वही हमारी Arabica Coffee होती है, ठीक है। तो हेमिस्फीयर यानी पूर्वी गोलार्ध में जितनी भी कंट्रीज आती है उन सब कंट्रीज के अंदर में रोबेस्टा होती है। रोबेस्टा हमारे हिंदुस्तान में भी होती है, पाकिस्तान में भी होती है, साथ ही साथ साउथ अफ्रीका वहां भी होती है। रोबेस्टा 22 क्रोमोसोमस, रोबेस्टा के अंदर में क्रोमोसोमस यानी गुणसूत्र, कॉफ़ी के अंदर जो गुण होते हैं वो रोबेस्टा के अंदर में 22 है और अरेबिका के अंदर में 44 क्रोमोसोमस है, 44 क्रोमोसोमस है। इसीलिए Arabica Coffee सबसे अच्छी कॉफ़ी है पीने के लिए। अब बात कर रहा हूं मैं आपको कि हमारे यहाँ दोनों कॉफ़ी आती है, black coffee भी आती है और एक coffe mix आती है जिसके अंदर में शक्कर, शक्कर यानी ओरिजिनल शक्कर, जो हम लोग शक्कर घर में खाते हैं वो शक्कर नहीं है, नेचुरल शक-, शुगर है उसके अंदर में, और साथ ही साथ मिल्क है। तो लेकिन मिल्क भी कैजीन के नाम से है, वो जो फैट, फैट वगैरह उसके अंदर का है वो सब अलग किया हुआ है, नेचुरल कैजीन उसके अंदर में डला हुआ है। तो आप हमारी कंपनी की दोनों कॉफ़ी यूज़ कर सकते हो और इस तरह के 44 Health Benefits आप ले सकते हो। 44 Health Benefits क्या है खाते नए वीडियो में हम देखेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाता। आज सिर्फ मैंने आपको कॉफ़ी के बारे में जानकारी दी और आज ही से चालू कीजिए atomy की Arabica Coffee, black coffee, साथ ही साथ आप पी सकते हैं coffe mix. दोनों कॉफ़ी अच्छी है, दोनों कॉफ़ी टेस्ट में अच्छी है। आप अगर कंपेयर करोगे बाहर में मार्केट से तो हमारी कॉफ़ी काफ़ी सस्ती है। बस मेरा वीडियो इतना ही था आज के लिए। आ, कल देख पाऊंगा, अगर मेरा आज का ये ठीक ठाक हो गया तो मैं कल फिर से वीडियो बना पाऊंगा, अगर बात करते आई तो। इससे तो मेरे को कोई फ़र्क नहीं गिरता, नहीं तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे परसों या नरसों। तो इतना ही मेरा आज का वीडियो था। जाते जाते मेरा नंबर बोलूँगा 9325398926। मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar. आप जिस चैनल पे आए हुए वो चैनल का नाम है समीर देशकर atomy एकेडमी नागपुर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइए, इसी तरह के नए नए वीडियोस आपके पास पहुंचे इसलिए सबसे पहले सब्सक्रिप्शन को दबाइए, बेल आइकन को दबाइए और वीडियोस को लोगों को शेयर कीजिए ताकि लोगों को जानकारी मिल पाए क्या चीज़ होती है कॉफ़ी प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की जानकारी, क्या बेनिफिट्स होते हैं। इसके लिए आपको वीडियो शेयर करना जरूरी है। Thank you very much. फिर ऐसे ही मिलेंगे, ऐसे ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, नमस्कार।